आप सबका बहुत बहुत स्वागत है प्यारे बच्चों Prafull Sir जनरल english के आज के यूट्यूब सेशन में। और हमने अपना जो modals टॉपिक स्टार्ट किया था, आज मैं उसमें वीडियो को आगे बढ़ाता हूँ। आप लोग के काफ़ी कमेंट्स आ रहे हैं जिसमें कुछ लोगों ने मुझे कंफ्यूजिंग प्रीपोजिशन पे वीडियो बनाने के लिए बोला है, कुछ लोगों ने एडवर्ब पे वीडियो बनाने के लिए बोला है। तो चूँकि मैंने modals स्टार्ट कर दिया है तो मैं modals को पहले फिनिश कर लेता हूँ, उसके बाद जितने भी टॉपिक आप लोग मुझे लिख के देते हैं मैं सभी टॉपिक पे एक एक करके वीडियो बनाऊँगा। तो चलिए बिना समय गंवाए अपनी पढ़ाई को शुरू करते हैं। हमारा टॉपिक था modals. लास्ट क्लास में मैंने आपको modals के बारे में कुछ इंट्रोडक्शन दिए थे, जिसमें हमने आपको जो modals का डिफिनीशन है वो बतला दिया था, modals क्या-क्या सजेस्ट करते हैं ये बतला दिया था। अब आज हम लोग शुरू करेंगे uses of modals. Uses of modals में जो हमारे पास पहला मॉडल है वो हमारे पास दो मॉडल हम लोग एक साथ पढ़ेंगे, may और Might. तो कॉपी निकालिए और लिख लीजिए may ऑब्लिक Might. मैंने पहले ही आपसे कहा है कि आप लोग नोट्स बनाते चलेंगे, मैं वीडियो ऐसा बनाऊंगा कि आपका नोट्स कंप्लीट होता रहे। May oblique might, may oblique might यानी कि may या Might, इन दोनों को मिला के लगभग लगभग आपके पास छः यूजेज आएंगे, जिसमें से जो पहला यूज है वो लिख लीजिएगा possibility. Possibility इसका पहला इस्तेमाल है, possibility इसका पहला यूज है, संभावना। अच्छा, एग्जाम्पल से समझेंगे कि इसमें हम लोग मिसकंसेप्शन क्या करते हैं और क्वेश्चंस क्या है। तो देखिएगा, पहला एग्जाम्पल लिखा हुआ है it may oblique might rain, मतलब it may rain, it might rain, दोनों हो सकता है। It may rain का भी अर्थ है वर्षा हो सकती है, it might rain का भी अर्थ है वर्षा हो सकती है, दोनों प्रेजेंट में है। बहुत लोगों को ऐसा लगता है कि may प्रेजेंट है और Might पास्ट है, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है। Might प्रेजेंट में भी यूज होता है, Might प्रेजेंट में भी यूज होता है। ध्यान से देखिएगा, बस Might में संभावना थोड़ी सी कम हो जाती है may के मुकाबले। तो it may rain मतलब वर्षा हो सकती है, थोड़ी सी संभावना है, it might rain थोड़ी सी कम संभावना है, दोनों प्रेजेंट है। अच्छा, सेकंड एग्जांपल देखिए क्या लिखा हुआ है, he may oblique might go to Delhi tomorrow. अच्छा, ये तो फ्यूचर है, वो कल दिल्ली जा सकता है, वो कल दिल्ली जा सकता है। ध्यान से देखिएगा, अगर हम यहाँ पे may लगाएंगे, he may go to Delhi tomorrow, तो थोड़ी सी संभावना है, और he might go to Delhi tomorrow तो थोड़ी सी कम संभावना है, लेकिन दोनों फ्यूचर है। तो प्रेजेंट या फ्यूचर दोनों में संभावना दिखाने के लिए आप किसका इस्तेमाल कर सकते हैं, may ऑब्लिक Might, यानी may या Might दोनों का इस्तेमाल कर सकते हैं। थर्ड एग्जाम्पल देखिए लिखा हुआ है you may fall, आप गिर सकते हैं। अच्छा, अगर आप किसी को वार्निंग दे रहे हैं, आप किसी को समझाना चाहते हैं, तो आप जाहिर सा बात है कि थोड़ा सा उसमें आप इम्फेसिस दे के बोलेंगे, संभावना व्यक्त करेंगे, तो you may fall यहाँ बेहतर रहता है। आप you might fall भी लगा सकते हैं, लेकिन जब you might fall यानी गिरने की संभावना नहीं के बराबर है तो आप बोलेंगे क्यों, ये तो कॉमन सेंस की बात है। अच्छा, फोर्थ एग्जाम्पल को ध्यान से देखा जाएगा, यहाँ बउआ जी थोड़ा समझने वाला पॉइंट है, थोड़ा थोड़ा सा ध्यान दिया जाए। फोर्थ एग्जाम्पल में यहाँ पे लिखा हुआ है सी सेड, ध्यान से देखा जाए यहाँ लिखा हुआ बउआ जी सी सेड। अच्छा, सेड तो वर्ब का दूसरा रूप है, मतलब पास्ट है।
तो जब वाक्य में पहले कोई वर्ब का दूसरा रूप यानी कि पास्ट आ जाएगा, उसके बाद आपको सिर्फ और सिर्फ Might का प्रयोग करना है, may का प्रयोग नहीं करना है। ध्यान से देखा जाएगा, सिर्फ Might का प्रयोग करना है, may का प्रयोग नहीं करना है। मतलब अगर वाक्य में पहले से कोई भूतकाल यानी कि पास्ट आ जाएगा तो आगे आपको may का प्रयोग नहीं करना है, Might का प्रयोग करना है। May प्रेजेंट में यूज हो सकता है, फ्यूचर में यूज हो सकता है संभावना दिखाने के लिए। Might प्रेजेंट में भी संभावना दिखला सकता है, फ्यूचर में भी संभावना दिखला सकता है और पास्ट में भी संभावना दिखला सकता है। ये Might की क्वालिटी है। तो बहुत लोगों ने ऐसा याद कर लिया है कि may प्रेजेंट है, Might पास्ट है। ये मिसकंसेप्शन है। कंसेप्शन जो कॉन्स, जो कॉन्सेप्ट है वो ये है, Might प्रेजेंट में भी यूज हो सकता है और पास्ट में भी। May प्रेजेंट में यूज हो सकता है, फ्यूचर में यूज हो सकता है, पास्ट में यूज नहीं हो सकता है। क्लियर है? चलिए अब ये आपका पहला यूज हो गया, तो इसका दूसरा यूज आप लोग लिख लीजिएगा permission. इसका सेकेंड यूज लिख लीजिएगा permission. चलिए, permission मांगने में या permission ग्रांट करने में दोनों में may का इस्तेमाल किया जाता है, Might का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। एग्जाम्पल से लिख लेंगे, देखा जाएगा। पहला एग्जाम्पल है May आई कम इन। कोई किसी से पूछता है क्या मैं अंदर आ सकता हूं, तो पूछेगा May आई कम इन। वो व्यक्ति जब उसको permission देगा तो वो बोलेगा yes you may come in, आप अंदर आ सकते हैं। वो Might नहीं बोलेगा। अगर वो Might बोलेगा तो वो लाइन गलत हो जाएगा, नहीं बोला जाता है। Permission लेने में या permission देने में सिर्फ और सिर्फ may का प्रयोग करते हैं, Might का प्रयोग नहीं करते हैं, याद रखिएगा। दूसरा यूज क्लियर है। तीसरा यूज हमारे पास जो है बउआ जी वो है wish या prayer. जब हम लोग किसी के लिए कोई prayer करते हैं या किसी को कोई दुआ देते हैं तो उसमें may या Might का प्रयोग करते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे समझने वाली बात है, थोड़ा सा ध्यान आपको ज़्यादा देना होगा। एग्जाम्पल देखिए, May you live long, तुम जियो हजारों साल, किसी को हम लोग दुआ देते हैं। May गॉड ब्लेस यू, ठीक है, भगवान आपका भला करे। तो ये दोनों में may का इस्तेमाल किया गया है क्योंकि ये एक्टिव वॉइस है। अगर may you, you live long का मुझे पैसिव बनाना होगा, ध्यान दीजिएगा, और अगर लिख सकते हैं तो लिख लीजिएगा। अगर मुझे इसका पैसिव बनाना होगा तो मैं बनाऊंगा you might live long. May you live long का पैसिव क्या होगा, you might live long. याद रखा जाएगा, wish या prayer, किसी भी तरह का दुआ या prayer जब आप करेंगे तो एक्टिव वॉइस में may का प्रयोग होता है और पैसिव वॉइस में Might का प्रयोग होता है। जब may का प्रयोग होगा तो may सब्जेक्ट के पहले रहेगा, गौर किया जाए, और लास्ट में फुल स्टॉप रहेगा, साइन ऑफ इंटरोगेशन नहीं रहेगा। लेकिन जब पैसिव वॉइस में Might का प्रयोग होगा तो पहले सब्जेक्ट आ जाएगा यू, उसके बाद आएगा Might लिव लॉन्ग। ये स्ट्रक्चर याद रखिएगा, इससे क्वेश्चन डायरेक्ट आते हैं ssc और बैंकिंग एग्जामिनेशंस में। क्लियर है? तो तीन यूजेस हमारे पास हो गए। पहला हमारे पास हुआ possibility, दूसरा हमारे पास हुआ permission, तीसरा हमारे पास हुआ wish या prayer, चौथा हमारे पास आ जाएगा बउआ जी purpose. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Purpose का अर्थ होता है उद्देश्य। उद्देश्य दिखाने के लिए भी may या Might का प्रयोग किया जाता है, लेकिन इससे क्वेश्चंस थोड़े इंपॉर्टेंट है तो एग्जाम्पल पे थोड़ा गौर किया जाएगा। पहला एग्जाम्पल जो आपको दिया गया है, जरा ध्यान दिया जाए, उसमें आपको कहा गया है she works hard so that she may pass, purpose है। दूसरा एग्जाम्पल आपको दिया गया है she came so that she might see me, ये भी purpose है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ से क्वेश्चन आएगा। दो चीज purpose दिखाने के लिए दोनों में सो that का इस्तेमाल किया गया है। आप देख सकते हैं सो that मतलब purpose दिखाने के लिए सो that का इस्तेमाल किया जाता है। अगर सो that का इस्तेमाल कहीं होगा तो उसके बाद या तो may का प्रयोग होगा या Might का प्रयोग होगा, कोई और मॉडल नहीं आएगा। शुड, वुड, could कुछ नहीं आएगा, या तो may आएगा या Might आएगा। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं। अब ध्यान देखिए, सी के बाद वर्क्स लगा हुआ है, वर्क्स जो है ये प्रेजेंट है, वर्ब का पांचवा रूप है। तो जब वाक्य में सो that से पहले प्रेजेंट का रूप रहेगा वर्ब का, तो सो that के बाद may का इस्तेमाल होगा। और यहाँ सी के बाद केम है, ये वर्ब का दूसरा रूप है, तो जब केम रहेगा तो सो that के बाद Might का प्रयोग होगा। समझ रहे हैं? ध्यान दिया जाए, अगर पहले प्रेजेंट टेंस है तो सो that के बाद may, अगर पहले पास्ट टेंस है तो सो that के बाद Might. सो that के बाद purpose दिखाने के लिए सो that purpose ही दिखलाता है, तो सो that के बाद या तो may आ सकता है या Might आ सकता है, कोई और मॉडल नहीं आ सकता है। क्लियर है? चलिए, तो हमारे पास इसके चार यूज़ क्लियर हो गए। अब हम लोग आते हैं इसके अगले यूज़ पे, हम लोग आएंगे इसके पांचवें यूज़ पे। पांचवा यूज़ है बउआ जी रिमोट possibility. देखिए, रिमोट का मतलब होता है दूर। कैसे टीवी का रिमोट दूर से यूज करते हैं, नज़दीक से थोड़े यूज करते हैं जाके। तो रिमोट का मतलब होता है दूर, possibility यानी संभावना। जब आप दूर रह के वर्तमान में किसी चीज़ की संभावना बतला रहे होंगे तो उसको रिमोट possibility कहते हैं। मैं समझाता हूं कैसे। पहले एक पॉइंट नोट कर लीजिएगा, ये पॉइंट जरूर लिख लीजिएगा, आपके स्क्रीन पे आ रहा होगा। Only might is used to show remote possibility. Remote possibility को दिखाने के लिए सिर्फ और सिर्फ Might का प्रयोग किया जाता है, may का प्रयोग नहीं किया जाता है। अब एग्जाम्पल देखा जाए, he might be sleeping now, वह अभी सो रहा होगा। अच्छा, वो तो अभी की बात है, लेकिन वो कहाँ होगा मुझे पता नहीं है, दूर होगा मुझसे और मैं संभावना कर रहा हूँ, तो he might be sleeping now, he may be sleeping now नहीं होगा, गलत हो जाएगा।
It might be raining somewhere, कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे जो एरिया होता है, जो हमारा क्षेत्र होता है, वहाँ पे ठंडी हवाएं चलती हैं, तो हम लोग कहते हैं कहीं बारिश हो रही होगी। अच्छा, कहीं बारिश हो रही होगी, दूर की बात कर देते हैं, तो it might be raining somewhere, इसको रिमोट possibility कहा जाता है। तो यूजेस को हल्का से रिवाइज कर लीजिए एक बार ध्यान से। जो आपके पास सबसे पहला यूज आया may ऑब्लिक Might का, वो आपके पास था possibility. Possibility में may Might दोनों का यूज होता है। दूसरा यूज हमारे पास है permission, सिर्फ may का इस्तेमाल होगा। तीसरा wish या prayer, may Might दोनों, एक्टिव वॉइस में may, पैसिव वॉइस में Might. चौथा आपके पास आ गया रिमोट possibility, सिर्फ और सिर्फ Might का प्रयोग होगा। लिखते भी रहेंगे, याद भी करते चलेंगे। मैं बाद में इस पर क्वेश्चंस भी बनवाऊंगा। अब जब इतना आपने पढ़ लिया है तो आप इसमें आराम से पढ़ सकते हैं। अगला पॉइंट लिख लीजिएगा, may या Might have. देखिए, किसी भी मॉडल में हैव का प्रयोग करके हम लोग उसको पास्ट में ले जाते हैं। Might तो ऑलरेडी पास्ट में है तो उसको और पास्ट में ले जाना होगा। और ये उल्टा अर्थ देता है, निगेटिव अर्थ देता है। उल्टा अर्थ देगा, निगेटिव अर्थ देगा। कहने का अर्थ है, जरा ध्यान से देखा जाएगा, ये लिख लीजिएगा point, used to express possibility oblique desirability relating to the past action. भूतकाल की बातों को ये दिखलाएगा। एग्जाम्पल से थोड़ा सा समझिएगा ज़्यादा अच्छे तरीके से, एग्जाम्पल पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ये, ये ध्यान देने वाली बात है। पहला एग्जाम्पल जो है वो है he may oblique might have left yesterday, मतलब वह कल चला गया होगा, मुझे जानकारी नहीं है। तो जब आप भूतकाल की संभावना की बात करेंगे तो आपके पास दो, दो लाइन है, या तो पहले कोई पास्ट टेंस लिख दीजिए उसके बाद Might लगाइए, या Might have लगाइए बिना पास्ट टेंस के। ध्यान दीजिएगा, मैं जो मैंने पहला एग्जांपल दिया था possibility में, आगे लिखा हुआ था she came, she came, so, uh, she said, वहां पे सी सेड लिखा हुआ था। तो सी सेड अगर पास्ट है तो आगे Might का इस्तेमाल होगा। यहाँ तो कोई पास्ट नहीं है तो यहाँ पे आप Might have या may have का इस्तेमाल करेंगे। May have का इस्तेमाल बहुत कम होता है, Might have का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा होता है। तो Might have left yesterday, जब भूतकाल की बात करनी होगी तो अकेले Might काम नहीं कर सकता है। Might या तो किसी पास्ट टेंस के साथ आएगा या Might Might have के रूप में आएगा। क्लियर है? ही Might have failed, वह फेल हो गया होगा, मुझे पता नहीं है, पास्ट की बात है। Better you might not have revealed the secret, आपको सीक्रेट रिवील नहीं करना था, नहीं करना चाहिए था, भूतकाल की बात है। तो जब पास्ट की बात करनी होगी तो Might अकेले ये काम नहीं कर सकता है। Might को या तो किसी पास्ट टेंस के साथ आना होगा या Might को Might have के रूप में आना होगा। तो पास्ट लिखने के लिए Might have का इस्तेमाल किया जाता है।
जैसे कल वर्षा हुई होगी, कल वर्षा हुई होगी तो it might have rained yesterday, ना कि it might rain yesterday. It might rain yesterday present का बात हो जाएगा, आज वर्षा हो सकती है, समझ रहे हैं। तो मे या Might का सारा पॉइंट आपके सामने क्लियर है। मैं उम्मीद करता हूँ आपने इसे लिख भी लिया होगा और आपको ये समझ में आ भी गया होगा। तो अगर ये आपको समझ में आ रहा होगा, और वीडियो का ड्यूरेशन हमारा लगभग लगभग, अ, तेरह मिनट का चला गया है, तो मैंने कहा था कि मैं अभी स्मॉल वीडियोस बनाऊंगा। अगले वीडियो में मैं आपका कैन कुड भी क्लियर कर दूंगा, उसके अगले वीडियो में शुड और मस्ट क्लियर कर दूंगा। मतलब दो से तीन वीडियो में मैं मॉडल को क्लियर कर दूंगा। अपना सपोर्ट बनाए रखिए। वीडियो अगर अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और कोई भी एक्स्ट्रा क्वेरी अगर हो तो आप कमेंट करके लिख दीजिए। आपका क्वेरी आज या कल मैं ज़रूर सॉल्व करूंगा। मैं जो भी टॉपिक में आपको प्रॉब्लम है मैं वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। तब तक के लिए good luck, have a nice day, thank you my dear students, good bye.